हेलो तो स्वागत है आप सबका टीम सर्वर में बात करने वाले हैं अपना आज के लिए जो लंका प्रीमियर लीग का मैच रहेगा किस किस के बीच में, एक तरफ है जाफना किंग्स, एक तरफ है Dambulla Sixers. अब क्या रहती है आज के लिए टीम्स एंड क्या रहती है आज के लिए प्रेडिक्शन, सब चीज़ें सारी चीज़ें एक एक करके करने वाले डिस्कस। आखिर तक वीडियो को देखना तभी देखो पूरा फ़ायदा मिलेगा। और साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो फटाक से सब्सक्राइब भी कर लो, इधर आ रहा होगा लाइक वाला बटन इधर आ रहा है, दोनों चीज़ें कर लो। और डिस्क्रिप्शन में ही Telegram Channel का लिंक है, फटाक से जाके वो भी ज्वाइन कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया हुआ है। तो काफ़ी सारी जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, टीम्स है, गिव अवेज है, वहाँ पर भी आते हैं, तो मिस आपको बिल्कुल नहीं करने, ठीक है। तो फटाक से जाके वो भी ज्वाइन कर लेना। बाकी अब चलते हैं ज़रा मैच के ऊपर, क्या रहती है आज की प्रेडिक्शंस। तो देखो बात करें आज के मैच की तो पल्लेकेले क्रिकेट स्टेडियम में होगा मुकाबला, तीन बजे है दिन में, ठीक है। तो अट्ठाईस मैचेस हो चुके हैं यहाँ पर, पंद्रह जीते बैटिंग फर्स्ट ने, तेरह जीते बैटिंग सेकंड ने। इस बार के क्या हालात रहे वो देख लेते हैं, इससे ज़्यादा तो मैं बोलूँगा यही चीज़ है। तो एक जुलाई को मैच हुआ, वन सेवेंटी नाइन बने, वन एटी थ्री बनाए भाई कैंडी फैल्कन्स ने, बड़ी आसानी से अठारहवें ओवर में चेज कर दिया। सात विकेट पेस के थे, एक विकेट स्पिन के थे। दो जुलाई को मैच हुआ यहाँ से जाफना किंग्स वर्सेस गले मार्वल्स के बीच में, जहाँ पर वन सेवेंटी सेवन बनाए जाफना किंग्स ने भाई बीस ओवर में, और गले मार्वल्स ने वन सेवेंटी नाइन बनाकर टारगेट कर दिया चेज। दो विकेट पेस के थे, तीन विकेट स्पिन के थे। फिर दो जुलाई को मैच होता है यहाँ से भाई कोलंबो स्ट्राइकर्स और कैंडी फैल्कन्स के बीच में, जहां पर वन नाइन्टी एट बनाए कोलंबो ने और वन फोर्टी सेवन पर कैंडी फैल्कन्स ऑल आउट हो गई। तो एक चीज़ बड़ी क्लियर है कि पहले बैटिंग करनी आसान तो है, बट ध्यान रखना सेकंड बैटिंग करनी भी उतनी मुश्किल नहीं है। चेज हो जा रहा है टारगेट, ठीक है, बड़े से मतलब वन सेवेंटी सेवन चेज हो गया, वन सेवेंटी नाइन चेज हो गया। यहाँ पर तो कैंडी फैल्कन्स से मैं बोलूँगा खराब खेली, वन फोर्टी सेवन पर वो ऑल आउट हो गए, वरना शुरुआत इनकी भी अच्छी रही थी और एक टाइम पर ये भी विनिंग विनिंग पोजीशन बोलते हैं ना, उसमें थे। तो ओवरऑल फिलहाल के लिए भाई ज़बरदस्त यहाँ से जो ग्राउंड रहने वाला है, बैटिंग आपको बढ़िया होती हुई दिखेगी। उसके अलावा विकेट पेसर्स के रहे कि स्पिनर्स के, ये एक मैच था जहां पर स्पिनर्स ने कमाल कर दिया था। बाकी के अगर हम दोनों मैचेस देखें तो भाई आपको पेसर्स के जो विकेट है वो थोड़े ज़्यादा देखने को मिलते हैं। लाइक इस मैच में नौ विकेट पेस, तीन विकेट स्पिन के थे, इसमें सात विकेट पेस और एक विकेट आपको स्पिन का देखने को मिलता है। बाकी अगर बात करें जाफना किंग्स की playing 11 आज के लिए क्या रह सकती है, तो भाई देखो यहाँ से है पाथुम निशानका और कुशल मेंडिस ओपन करने आएंगे, जिसमें कुशल मेंडिस चार रनों पर ये आउट आउट हो गए थे पिछले मैच। अब आज के लिए एक फिफ्टी फिफ्टी टाइप ऑप्शन है, लेना चाहो ले सकते हो, छोड़ना चाहो छोड़ सकते हो, but Pathum Nissanka I think important बनेगा, फिफ्टी वन बनाए हैं। बाकी जैसे मैंने आपको बताया था कि एलपीएल में अच्छा करते हैं कुछ खिलाड़ी, जिसमें से एक नाम पाथुम निशानका का भी आता है। अविष्का फर्नांडो कैसा रहा डिफरेंशियल पिक फिर, हम्म याद होगा डिफरेंशियल बताया था आपको कि ऑलरेडी भाई यहाँ से रिस्क लेने के लिए अगर कोई बढ़िया खिलाड़ी है तो वो यही बनता है। एंड देखो भाई ने बना दिया फिफ्टी नाइन यहाँ से। एंड आज के लिए भी अब तो सेफ ऑप्शन बन गया है, बट ले सकते हो, दिक्कत नहीं है अविष्का फर्नांडो को। बाकी उसके बाद में राइली रोसो है, आउट हो गया बड़ी जल्दी।
सामने वाली टीम में काफ़ी अच्छा ऑफ स्पिनर भी है, इवन वो कप्तान है तो खुद को बॉलिंग भी दे सकता है शुरुआत में, या अगर राइली रोसो की बैटिंग बाद में आती है तो बाद में, फिर तो राइली रोसो के लिए थोड़ी सी मुश्किल मेरे को वापस आज ज़्यादा लग रही है। हालांकि फॉर्म में तो था पहले, अगर देखा जाए रिसेंट फॉर्म तो अच्छा है, बट शुरुआत ज़्यादा बढ़िया रही नहीं इस टूर्नामेंट की, एंड मे बी ये यही चीज़ कंटिन्यू होती हुई दिख सकती है। बाकी चरित असलंका है 33 बनाए, बॉलिंग नहीं करे, बड़ा सरप्राइजिंग चीज़ रही, वरना करा देता है अरसलान का ना LPL में तो एटलीस्ट, बट रन बना दिए थे तो ऑब्वियसली अपनी स्मॉल टीम के लिए रखना चाहो रख सकते हो, बिल्कुल कोई दिक्कत यहाँ से बनती नहीं है। उसके बाद में धनंजय डी सिल्वा 18 रन साथ में एक विकेट, एक डिसेंट परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया था। उससे पहले 34 21 रन एक विकेट, 8 रन एक विकेट, 9 रन एक विकेट, तो अच्छा चल रहा है रिसेंट फॉर्म। फैबियन एलन की बात करें, रन तो देखो जीरो ही बने, बड़ा हिट और मिस टाइप खिलाड़ी है, मारने को 4 छक्के ही मार दिए और ना तो जीरो पर आउट हो जाए, तो वो वाला मामला है। बट हाँ विकेट 2 निकाल लिए, पूरे 4 ओवर इन्होंने कराए थे, तो आज के लिए आई थिंक एक ठीक ठाक पिक अपने लिए ज़रूर बन जाता है अगर पिक करना चाहो तो। बाकी रिस्क लेना है तो एक सीवीसी के तौर पर भी ट्राई कर सकते हो कि भाई बैटिंग से आके वो 15-20 रन आ जाए और बॉलिंग से 1-2 विकेट, तो वैसे ठीक है। बट हाँ अगर रिस्क लेना है तो एज अ सीवीसी के लिए आपके पास वो ऑप्शन है। बाकी विजयकांत विजयकांत वेस कंटे, देखो भाई मैंने पर्सनली इस बॉलर को ना ज़्यादा बढ़िया बॉलिंग ना करते हुए देखा नहीं है। एक तरीके से उस तरीके की बॉलिंग रहती है या तो बैट्समैन रिस्क लेके मैं बोलूँगा मार ही देगा इसको, नहीं तो वो सिंगल डबल निकाल लेगा। वो विकेट टेकिंग डिलीवरीज ना थोड़ी कमी आती हुई दिखती है विजयकांत की तरफ से। बाकी प्रमोद मधुशन 0 पर गए थे, उससे पहले रिसेंट की बात करें 0 0 2 विकेट, फिर 0 0 देखने को मिलता है, और उससे पहले भी एक एक विकेट ही जो है यहाँ से निकाल रखा है। नेक्स्ट बैरनडोफ है, लेफ्ट आर्म पेसर, हालांकि उम्मीदें काफ़ी थी मेरे को बैरनडोफ से, बट गया विकेटलेस। बट हाँ वही है, थोड़ा बैक करना चाहो बैरनडोफ को, भरोसा करना चाहो वापस से तो कर सकते हो, अदरवाइज अपने पास में सेफ ऑप्शन तो वो असीता फर्नांडो का ही बनता है, जो कि अपना दूसरा डिफरेंशियल पिक जो मैंने आपको कल बताया था, और 2 विकेट ये भी निकाल कर गया था। अब आज के लिए तो अविष्का भी और असीता भी दोनों कॉमन हो चुके हैं, बट हाँ लेना फिर भी दोनों को है, ऐसा नहीं कि कॉमन हो गए तो छोड़ देंगे टीम से, फिर पॉइंट्स कौन देगा अपने को। आ, बाकी अगर बात की जाए बेंच प्लेयर की, तो बेंच में भाई चेंजेस तो आज के लिए थोड़ी उम्मीदें कम रहेंगी यहाँ से कोलंबो की तरफ से ना, कि भाई कुछ भी आपको चेंजेस वगैरह यहाँ से जो है होते हुए दिखे। यस, तो इधर से क्या बोलते हैं, नूर अहमद रहेंगे लेफ्ट आर्म चाइना मैन, निशान मधुशका है, और ना नूर अहमद को खिलाया ना इन्होंने तबरेज़ शम्सी को खिलाया, दोनों में से दोनों को बाहर बैठा दिया। Left arm chinaman Nishan Madushka है, राइट हैंड बैटर, बीच बीच में कुछ बढ़िया इनिंग इनकी तरफ से आपको देखने को मिलती है। उसके बाद में विशाद है, काफ़ी कंसिस्टेंट खिलाड़ी, देन एलेक्स रोस है, ये भी फिलहाल के लिए अच्छी फॉर्म में है, तो अगर मिडल ऑर्डर में इनको जगह मिले तो बिल्कुल आपके लिए ऑप्शन बनेगा पिक करने का, ठीक है। एक तो एलेक्स रोस हो गया और एक यहाँ से विशाद हो गया, ठीक है। ये दो खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट बनेंगे। बाकी इंटरनेशनल खिलाड़ी नूर अहमद वगैरह का आपको पता ही कि भाई अगर ये खेले तो लेने लायक ऑप्शन ऑब्वियसली बनने वाले हैं।
ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ जरा डोमेस्टिक प्लेयर जो है आन विक्रमा सिंह, ज़्यादा कुछ खास इन्होंने किया नहीं हुआ है, ये रन है बट ये थोड़े दूसरे फॉर्मेट में है। बाकी उसके बाद में अजमतुल्लाह उमर से ऑब्वियसली अगर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एंड नेक्स्ट यहाँ से लहीरू जो है Samarakoon, left hand bat right arm medium, recently wicket तो इन्होंने ज़्यादा निकाले नहीं है, एक एक विकेट है, रन के सही मैच में नहीं है तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं बनने वाले हैं इनकेस अगर खेले तो भी। उसका जो बाजू वानुजा सहन है जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, विकेट्स देखें इनके आपको कमाल के विकेट्स देखने को मिलते हैं, हालांकि हर मैच में नहीं है बट हाँ इससे आपको ये पता चल जाता है कि भाई बॉलर में एकदम दम है कि वो तीन चार विकेट भी अगर बॉलिंग करने आया टीम में तो निकाल सकता है। तो ऐसे खिलाड़ियों को आप जीएल वगैरह में ज़रूर ट्राई दे सकते हो, एसएल के लिए मत जाना क्योंकि उतने बेहतर नहीं बनते, बट हाँ जीएल वगैरह में ज़रूर ट्राई देना इनकेस अगर खेले तो। बाकी उसके बाद में तबरेज़ शम्सी है, एहसान मलिंगा और उसके बाद विथुशन रह जाते हैं। विथुशन ने भाई एक दो मैचेस बहुत अच्छे खेले हैं, बाकी में कुछ किया नहीं है, बट अगर एहसान मलिंगा की तरफ देखें तो काफ़ी कंसिस्टेंट खिलाड़ी भी है और इससे पहले भी जो उनका रिसेंट फॉर्म था वो भी कमाल का था। तो एहसान मलिंगा ऑब्वियसली आपके पास में एक ऑप्शन है अगर खेले तो एसएल टीम में पिक करने का, जीएल में तो ऑब्वियसली कर ही लेना बट एसएल के लिए भी ठीक है। दूसरी टीम की बात की जाए ये रहती है भाई यहाँ से दाम्बुला सिक्सर्स। एक तो इन टीम के ना श्रीलंका प्रीमियर लीग में नाम ऐसे चेंज होते हैं, कभी ये दाम्बुला वाइकिंग्स होता है, कभी ये दाम्बुला ओरा होता है, कभी ये दाम्बुला आ, किस पे आ गई है, सिक्सर्स पे आ गए। वैसे ही वो जाफना वाले, जाफना स्टैलियन, जाफना किंग्स है ना, कैंडी टस आ, कैंडी का कुछ भी उन्होंने किया होता, अपने को मेरे को कैंडी टस्कर से याद आ गई। <laughs> एक और जो टीम है इधर से बी कैंडी रख दिया है, बी कैंडी लव रख देते हैं। LPL वालों और बीपीएल वालों का ना भरोसा ही नहीं है, इनसे टाइटल नहीं जीते जाते, ये हर साल नाम चेंज कर देते हैं, नाम चेंज। धनुष्का गुणतिलका left hand bat off break bowler, recently ऐसा है कि भाई ग्यारह बनाए इन्होंने पिछले मैच में, उससे पहले बॉलिंग भी कराते हुए दिख रहे थे, बट यहाँ पर मेरे को थोड़ी उम्मीदें कम रहेगी गुणथालिका से बॉलिंग कराने की, अगर कराता भी है तो शायद पार्ट टाइम एक दो ओवर डाल दे, वरना चांस कम ही रहने वाला है। ठीक है, तो एज अ बैट्समैन ही पिक करके चलना गुणथालिका को। बाकी उसके बाद में कुशल परेरा बड़ा ही रफ पे चल रहा है, कुशल परेरा का ज़्यादा पिछले छः सात मैच से रन इनके नाम आए नहीं है, पिछले में भी जीरो पर गए। बाकी उसके बाद में और हाँ यहाँ से देखो दोनों ही ऐसे खिलाड़ी, कुशल परेरा वो मारने पर आया तो भाई बहुत बढ़िया मारते, बट अभी के लिए फॉर्म में नहीं है, तो मैं उम्मीद करूँगा बैरेंडॉफ यहाँ से शुरुआत में विकेट निकाल सकता है। ठीक है, बाकी उसके बाद में नुआनिदो फर्नांडो है, right hand bat right arm off break, bowling ये भी पहले करा रहे थे बट यहाँ पर कराने के थोड़े चांसेस मेरे को कम लगते हैं। जैसे पिछले मैच पर रन बनाए चार, बट उससे पहले अगर हम देखें तो बैटिंग ना तो भाई बॉलिंग से इन्होंने पॉइंट्स दे रखे थे। उसके बाद में ताउद हृदय है, बीच बीच में रन बढ़िया देखने को है, चालीस सैंतीस चालीस एक चौदह चार, भाई खिलाड़ी ठीक है ये। तो कहीं ना कहीं एसएल में अगर बैक ना भी करो तो जीएल में तो भाई ज़रूर लेकर चलना कि जीएल में आप ना छोड़ो इस खिलाड़ी को। बाकी देखो अगर यहाँ से आते हैं चैपमैन के ऊपर, चैपमैन ने कमाल कर दिया पिछले मैच में, 91 यहाँ से भाई ने बना दिए। एक ग्रैंड लीग में स्मॉल लीग में रख लेना और ग्रैंड लीग में एज सी वी सी ट्राई कर सकते हो चैपमैन को, आ, क्योंकि हो सकता है देखो वापस से टॉप ऑर्डर फ्लॉप और चैपमैन को पूरी बैटिंग मिले जिसमें उसको रन बनाने का पूरा एकदम मौका मिलता है। बाकी उसके बाद में यहाँ से विक्रमा सिंह है, पिछले मैच में कर दिया कमाल, डेब्यू करते ही सिक्सटी टू रन साथ में एक विकेट। उससे पहले अगर हम देखेंगे तो विकेट तो नहीं बट हाँ रन वगैरह इन्होंने ज़रूर बना रखे हैं, तो काफ़ी कॉन्फिडेंट बैट्समैन है, बिल्कुल एसएल के लिए ऑप्शन यहाँ से अपने पास में रहने वाला है।
उसके बाद में यहाँ से मोहम्मद नबी है, ज़्यादा कुछ खास देखो नबी ने किया नहीं है, ठीक है। अब जैसा मैंने बताया रोसो वगैरह आता है तो नबी यहाँ से बॉलिंग करने आ जाएगा, ऑफ ब्रेक बॉलर। अकीला धनंजय जो कि इस ग्राउंड पर हाईएस्ट विकेट टेकर है वो भी इनके पास में रहने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं ऑफ ब्रेक बॉलर को एक से दो विकेट यहाँ से ज़रूर मिल सकते हैं। नेक्स्ट उसके बाद वो मुस्ताफिजुर रहमान है, ठीक बढ़िया मैं बोल सकता हूँ फॉर्म में है, उतना अच्छा भी नहीं चल रहा है अभी पिछले पाँच छः मैचेस तो, बट ठीक ठीक सा चल रहा है, बिल्कुल ले सकते हैं कहीं ना कहीं। Nuwan Thushara obviously must pick बनेगा, एक सी वी सी के लिए भी परफेक्ट चॉइस है, अगर करना चाहो तो कर लेना। बाकी उसके बाद में यहाँ से मधुशका है जो कि पिछले दो मैचेस जो उन्होंने खेले उसमें तो विकेट है नहीं, ये जो दो दो विकेट है ये थोड़े से मैं बोलूँगा पुराने हो जाते हैं, बट हाँ निकाल जरूर रखे, उससे पहले जीरो जीरो और फिर यहाँ से दो विकेट देखने को मिलते हैं। बट I think कि मुस्ताफिजुर रहमान एंड नुवान तुषारा ज़्यादा बेटर पिक है फिलहाल के लिए मधुशका से, सॉरी मधुशंका से। आ, उसके बाद में यहाँ से लहिरू उडारा है। चलो मेरे पता गले में दर्द है, फीवर हो रखा है, बट तुमने कल LPL में इतना बढ़िया रिस्पॉन्स दिखाया ना कि मैं बोला कि LPL की वीडियो छूटनी नहीं चाहिए, नहीं तो फिर अब बस तुम सपोर्ट दिखा देना फटाफट से लाइक करके और कमेंट करके, वहाँ नहीं छूटना चाहिए क्योंकि उसी से मोटिवेशन मिलता है फिर बनाने का वीडियोस। अगर तुम ही सपोर्ट नहीं दिखाओगे तो फिर मेरे को लगे क्या फ़ायदा बना के, नहीं। बाकी देखो लहिरू उड़ा रहा है दो बाईस सत्रह अड़तीस, ठीक ठीक बीच बीच में बढ़िया पारियाँ इन्होंने खेल रखी है। इन केस अगर खेले तो आई थिंक बैटिंग ऑर्डर बड़ा इनका मैटर करेगा, कहाँ पर ये बैटिंग करने आएगा। टॉप ऑर्डर में थोड़ा सा मुश्किल है, बट अगर आता है तो ले सकते हो, और तो डाउन the middle middle order he batting इनके आने वाली है। बाकी रनेश सिल्वा है, एक दो पारियाँ तो भाई की बहुत, बाकियों में तो भाई वो नील बटे सन्नाटा टाइप परफॉर्मेंस जो है वो देखने को मिलता है। उसके बाद में इब्राहिम जादरान है, इब्राहिम जादरान टी ट्वेंटीज़ में मैं बोल सकता हूँ ठीक ठीक है, ठीक है, अभी फ़िलहाल फ़िलहाल तो बढ़िया खेलते हुए दिखा है। बाकी उसके बाद में रिजा हेंड्रिक्स है जो कि ज़्यादा बढ़िया फॉर्म में चल नहीं रहे हैं। देन दुष्मंता दुष्मंत हेमंता है जो कि अगर रिसेंट देखा जाए तो आपको ज़्यादा बढ़िया तो नहीं देखने को मिलता है। एक मैच है जहाँ पर इक्कीस रन चार विकेट है, उसके अलावा उनतीस रन एक विकेट, ग्यारह रन जीरो, दो रन जीरो, सोलह रन पीछे, सोलह रन सबसे इनका रिसेंट है, उससे पहले सात रन एक विकेट इन्होंने किया हुआ है। नेक्स्ट उसके बाद में लहिरू मधुशंका है जो कि zero run zero wicket, छब्बीस run zero run zero wicket, एक रन दो, सत्ताईस रन एक और छियासठ रन एक विकेट। तो ठीक है, बैट्समैन में काबिलियत तो है यहाँ से, एज एन ऑलराउंडर मैं बोल रहा हूँ। तो अगर खेलता है तो मिनी जी एल जी एल के लिए ट्राई कर लेना, क्योंकि पिछले तीन चार मैचेस ज़्यादा बढ़िया रहे नहीं हैं इनके। आ, उसके बाद में यहाँ से जय थिलाके है जो कि right hand bat leg break bowler है। ना तो भाई ने ठीक से बैटिंग ही किया ना ठीक से बॉलिंग ही किया, वो वाला काम रहा है। देखो दो रन जीरो विकेट, फिर यहाँ पर बैटिंग नहीं आई, दो विकेट इन्होंने निकाले, पाँच रन दो विकेट है। एक दो मैचेस अच्छे भी, ऐसा नहीं खराब है। यहाँ पर बॉलिंग कराई थी बट रन बना इकतालीस, विकेट मिला नहीं। फिर उसके बाद में दो मैच बॉलिंग नहीं कराई, फिर उन्नीस रन एक विकेट और फिर यहाँ से जीरो रन एक विकेट है।
बाकी विमुक्ति है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, विमुक्ति भाई ने विकेट लिए तो सीधे तीन लिए, वरना विकेट ही नहीं लिए। तीन विकेट फिर दो मैच विकेटलेस, फिर तीन विकेट फिर दो मैच विकेटलेस, फिर यहाँ से तीन विकेट निकाल रखे हैं। उसके बाद में नुआन प्रदीप एक ऑप्शन अच्छा बनता है आपके पास में इनकेस अगर खेलता है तो, ठीक है। चांस है कि कहीं ना कहीं वो एक ना एक विकेट नुआन प्रदीप के खाते में आ सकता है, बट टीम से बाहर पता है क्यों है कि नुआन प्रदीप को अब टी ट्वेंटी लायक समझते नहीं है। ये थोड़ा सा रेड बॉल बॉलर टाइप और थोड़ा लॉन्गर फॉर्मेट के लिए ज़्यादा अच्छा खिलाड़ी है। बाकी जय विक्रमा, दिनुषा रहते हैं, अशोका मनोज है, जिसमें कि अगर देखा जाए तो आई थिंक कहा गया इसका नाम दिनुषा ज़्यादा बेटर पिक है इनकेस अगर इन तीनों में से कोई खेले तो। बाकी वेन्यू पर भाई नौ में से चार खेल चार जीते हुए हैं, जाफना ने पाँच हारी हुई है। वहीं अगर इनकी बात की जाए तो इनका हालत थोड़ा सा ज़्यादा ख़राब है, इन्होंने सात में से दो जीते और पाँच मैचेस यहाँ पर हारे हुए हैं, ठीक है। पिछले साल के तीन में से दो जीत गई थी डाम्बुला की टीम, एक हारी थी। और वहीं पर अगर हम रनों की बात करें वेन्यू लीडर्स में कि भाई इस आखिर इस ग्राउंड पर कौन अच्छा यहाँ से करता है, तो उसमें फिर अविष्का फर्नांडो है, अठारह मैच फोर एटी एट रन है। कुशल परेरा बारह मैच में भाई थ्री सिक्सटी सिक्स रन इनके नाम भी है, ठीक है, एवरेज है तीस का। कुशल मेंडिस बारह मैच में थ्री सिक्सटी वन रन है। पाथुम निशानका के ग्यारह मैच में तीन सौ चवालीस हो चुके हैं तीस के एवरेज के साथ में। चरित असलंका ग्यारह मैच में दो सौ निन्यानवे, पिछले मैच में पारी इनकी बढ़िया थी तैंतीस रन की। नुवानिदु फर्नांडो छः मैच में वन एटी एट और लहिरू डारा आठ मैच में वन सेवेंटी थ्री रन के साथ में है, ठीक है। तो ये रहते हुए फिलहाल के लिए अपने जो वेन्यू लीडर्स है बैटिंग सेक्शन से स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो बिल्कुल ले लेना। बाकी अगर बॉलिंग की बात की जाए तो अकेला धनंजय इस ग्राउंड पर भाई साहब बंदा आग बोलता है, सोलह मैच में और चौबीस विकेट है अकेला धनंजय के इस ग्राउंड पर। नुआन प्रदीप के ग्यारह मैच में दस विकेट है। फैबियन एलन ने भी पाँच मैच में भाई नौ विकेट निकाल रखे हैं, पिछले में भी दो निकाल गया था। चरित असलान का चार मैच में पाँच विकेट, धनंजय डी सिल्वा छः मैच में छः विकेट, दिलशान मधुशंका पाँच मैच में छः विकेट और नुआन तुसारा छः मैच में छः विकेट के साथ में जो आपको देखने को मिल जाता है। तो ये रहते हैं अपने जो वेन्यू लीडर्स है बॉलिंग सेक्शन से। वहीं अगर बात की जाए अपने हेड टू हेड की तो भाई दस मैचेस हो चुके हैं, सात जाफना, दो जीते डाम्बुला ने, एक नो रिजल्ट रहा है। बट अब बताता हूँ एक इंटरेस्टिंग चीज़, पिछला सीजन जो हुआ था ना उसमें दो मैचेस हुए थे दोनों टीम्स के बीच में और दोनों बार यहाँ से डाम्बुला ने बाजी मार दी थी, जबकि रिकॉर्ड्स इनके बिल्कुल अगेंस्ट में था क्योंकि सात जीरो चल रहा था जो स्कोर था ना। बट डाम्बुला ने पिछले सीजन के दोनों मैचेस यहाँ से विन किए और कहीं ना कहीं आज के लिए भी एक डिसेंट टीम बनती है, वो सिक्सटी फोर्टी वाला मैं बोलूँगा जो कि डाम्बुला के फेवर में जाता है। वहीं पर अगर बात की जाए अपने प्लेयर बैटल की, पाथुम निशान का अगेंस्ट नुआन तुसारा जो है वो दो बार आउट हो चुके हैं। अजमतुल्ला ओमरजाई अगेंस्ट मुस्ताफिजुर रहमान तीन बार आउट हो चुका है। धनंजय डी सिल्वा अगेंस्ट नुआन प्रदीप तीन बार आउट हो चुका है। अविष्का फर्नांडो को भी नुआन प्रदीप ने तीन बार आउट किया और कुशल मेंडिस को विमुक्ति ने दो बार आउट किया हुआ है पंद्रह बॉल में।
वहीं पर अगर बात की जाए नेक्स्ट तो फिर नुवानिदु फर्नांडो है जो कि वी एस कंट के अगेंस्ट में दो बार आउट हो चुके हैं, मात्र ग्यारह बॉल में आठ रन, और शमसी ने भी बारह बॉल में यहाँ से दो बार आउट किया हुआ है, तो कहीं ना कहीं वो जो स्पिन है वो थोड़ा दिक्कत देती है नुवानिदु को। बाकी नेक्स्ट रीजा हेंड्रिक्स है जो शमसी के अगेंस्ट में चार बार आउट हुए, और हृदय है जो कि अजमतुल्लाह ओमरजाई के अगेंस्ट में दो बार आउट हो चुके हैं। अब टीम की अगर हम बात करें अपने लिए टीम क्या बन सकते हैं, तो टीम में मैंने रखा है कुशल परेरा को, बैटिंग सेक्शन में मेरे पास में हो जाता है कौन, चैपमैन है, अविष्का फर्नांडो है, असलान का है, पाथुम निशान का, उसके बाद में ताविद हृदय है। इसको छोड़ के किसी और के साथ में जा सकते हो, मैंने बस एक रिस्क लिया है, आ, बाकी इसको छोड़ देना, किसी और को लेना चाहो बिल्कुल ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी फैबियन एलन है, उसके बाद विक्रमा सिंह है, तुषारा फर्नांडो, मुस्ताफिजुर रहमान, मोहम्मद नबी को मैंने नहीं रखा है, तो वो आपके पास में एक ऑप्शन है हृदय की जगह पर मोहम्मद नबी को रखने का, ठीक है। तो ये हो जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ तो फटाफट से कर लो। एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। बहुत ही ज़्यादा बड़ी तेज़ दर्द हो गया यार गले में।